एक और सेशन में, जहां पर मैं आपको करवाने वाला हूं वन कॉन्सेप्ट वन क्वेश्चन। आइए जानते हैं आज क्या करने वाले हैं। आज कुछ ज्योमेट्री के बारे में करने वाले हैं और उसमें कुछ हम पैरेललोग्राम या फिर समांतर चतुर्भुज के बारे में देखेंगे। आइए देखते हैं क्या है कॉन्सेप्ट। देखिए, हमारे पास यदि कोई भी पैरेललोग्राम समांतर चतुर्भुज हो जिसकी अपोजिट साइड्स क्या हो, बराबर हो और समांतर हो, पैरेलल हो, और ये बी और बी दोनों दोनों बराबर हो और पैरेलल हो, ठीक। तो ऐसे पैरेललोग्राम का पैरेललोग्राम का हमारे पास पैरेललोग्राम मतलब समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल एरिया क्या होता है दोस्तों। ऐसे पैरेललोग्राम का, ऐसे समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो क्या होता है, दो भुजाएं और जो उनके बीच का कोण दे रखा होगा वो हमारे पास क्या आएगा, तो एरिया क्या आ जाएगा, ए बी साइन थीटा। इसको आपको याद रखना है, दो भुजाएं और उनके बीच का जो एंगल होगा, जैसे कि ये भुजा दे रखी है, ये भुजा और उसके बीच का एंगल दे रखा है थीटा, तो ए बी साइन थीटा, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका क्षेत्रफल आ जाएगा। इस बात को ध्यान रखना है। ये लग जाता है हमें, हमारा बहुत जगह लग जाता है। और ये वैसे मैं आपको क्वाड्रिलेटरल का, चतुर्भुज का ही बताऊंगा क्षेत्रफल, पर अभी के लिए समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है वो ए बी दो भुजा और उनके बीच का कोण। आइए इसके ऊपर एक क्वेश्चन कर लेते हैं जो आपके एग्जाम में आया हुआ है। देखिए ये रहा। अब हमारे पास ये दे रखा है, हमें ये भी दे रखा है कि तो ये एंगल है ए बी सी, ये वाला एंगल ये कितना है, तीस डिग्री है। अच्छा, और क्या दे रखा है, ए बी का मान कितना दे रखा है, इसका मान कितना रखा है, पंद्रह सेंटीमीटर दे रखा है, और इसका बी सी कितना दे रखा है, आठ सेंटीमीटर दे रखा है। ठीक, ये दिया हुआ है। हमें इस पैरेललोग्राम का क्षेत्रफल पूछा है, तो क्षेत्रफल क्या होगा हमारे पास, इसका ए बी, इसका होगा ए बी मतलब पंद्रह, ये पंद्रह और आठ, और ये बीच में एंगल कितना है, तीस है, तो पंद्रह इंटू आठ और साइन थीटा, साइन थीटा हमारे पास साइन कितना है, तीस डिग्री है। अब यहाँ पर साइन तीस डिग्री की वैल्यू पता होना बहुत जरूरी है। पंद्रह इंटू आठ कितना होता है, एक सौ बीस होता है, और साइन तीस कितना होता है, एक बटा दो होता है, तो आंसर कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा। साठ यूनिट वर्ग जो भी हमारे पास यूनिट होगी सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा। तो दोस्तों हमारे पास ये होता है किसी भी पैरेललोग्राम का, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ए बी साइन थीटा, दिमाग में रखना। और साथ साथ एक नोटबुक मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है, एक नोटबुक बना के रखिए, उसमें सारे के सारे ये कॉन्सेप्ट लिखते रहिए। जिस दिन एग्जाम क्लियर मतलब एग्जाम आने वाला होगा पास में, तब जाके इसे रिवाइज कर लेना। तो आज के लिए दोस्तों ये हमारे पास कॉन्सेप्ट रहा, कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा। धन्यवाद।